Hello all, welcome to home science classes. बच्चे, इन क्लासेस में हम class 12th का 2021 का सिलेबस कवर कर रहे हैं। बच्चे, अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो देखी होगी तो उसमें हमने फर्स्ट यूनिट का first chapter work livelihood and career cover किया था। इस वीडियो में बच्चे हम सेकेंड यूनिट का first chapter clinical nutrition and dietetics cover करेंगे। Thank you.
तो बच्चे अब हम बात करेंगे OBJECTIVES OF CLINICAL NUTRITIONIST। अब बेटा CLINICAL NUTRITION के न्यूट्रिशनिस्ट के सॉरी क्या क्या उद्देश्य होते हैं, ठीक है। अब आपको मैंने ये बता दिया क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट करता क्या है, ठीक है, उसको क्यों रखा जाता है, NUTRITION की क्या ज़रूरत है। अब उद्देश्य एक क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट की ही क्यों ज़रूरत है हमें? हॉस्पिटल्स में ऐसा क्या हुआ कि भाई डॉक्टर के साथ साथ एक क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट भी बैठने लगा? क्यों? क्योंकि बेटा आज से पहले हमें क्या लगता था, दवाई खाओ और ठीक हो जाओ, बट अब लोग समझने लगे हैं कि सिर्फ दवाई खाने से ठीक होना सही नहीं है। हमें एक प्रॉपर ऐसे इंसान के पास जाना भी ज़रूरी है जो हमें ये बता सके कि हमें खाने में ऐसा क्या खाना है जो कि हमें ठीक कर सकता है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट क्या करता है, evaluate nutritional status of patient. हमारा जो मरीज़ है, हमारा जो रोगी है, उसका न्यूट्रिशनल स्टेटस क्या है पहले तो वो चेक करेगा। तो उसके लिए बेसिकली क्या होता है, लैब टेस्ट होते हैं, कराते हैं ना आप लोग, टेस्ट कराते होंगे, डॉक्टर्स बोलते होंगे अपना आयरन टेस्ट करा लो, है ना, या अपने विटामिन्स का चेकअप करा लो, या अपने एक लिवर प्रोफाइल करा लो, ठीक है। तो ये जो सब प्रोफाइल होते हैं इन सबको सबसे पहले तो न्यूट्रिशनिस्ट पढ़ता है, तो वो उसे, उस, उसे उससे पता लगता है कि आपके अंदर एक्चुअली किस NUTRITION की या किस न्यूट्रिएंट की या किस पोषक तत्व की कमी है, ठीक है। उसके बाद curing nutritional problem, curing, curing मतलब उसको सही करना, उस चीज़ का इलाज करना, ठीक है। जब मुझे ये पता लग गया कि भाई मैंने स्टेटस देखा, उसमें मुझे पता लग गया अच्छा जी भाई इस बच्चे में तो आयरन की कमी है, ठीक है, तो मैं उसको ऐसी चीज़ें खाने को दूंगी जिसमें NUTRITION सबसे, जिसमें आयरन सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होगा, जिससे उसकी वो कमी ठीक हो जाएगी। Planning diet charts based on nutritional needs. अब वो जो कमी है उसको पूरी करने के लिए मैं क्या बनाऊंगी, एक डाइट चार्ट बनाऊंगी। मैं एक ऐसा चार्ट बना के दूंगी जिसमें उसको ऐसा खाना खाना होगा जिसमें आयरन प्रेजेंट होता है, ठीक है। Evaluating results and changing it based on nutritional needs. अब इसके बाद मैं क्या कहूँगी, अब आप इसके बाद हो सकता है मैं कहूँ दो हफ्ते बाद आना, तो मैं दो हफ्ते बाद दोबारा चेक कराऊंगी कि भाई आपके आयरन लेवल थोड़े बढ़े या नहीं बढ़े। अगर बढ़े हैं तो वेल एंड गुड, मैं कहूँगी भाई इसी को कंटिन्यू करो। अगर मुझे लगेगा कि नहीं इस डाइट के बाद भी आपके अंदर आयरन में इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, तो फिर मैं पता लगाने की कोशिश करूँगी कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी और चीज़ की भी साथ में कमी हो जिसकी वजह से आयरन की कमी पूरी नहीं हो पा रही है।
ठीक है। फिर मैं उस पर दोबारा काम करूँगी, आपके लिए दोबारा डाइट चार्ट बनाऊँगी, फिर आप उसको फिर फॉलो करोगे, फिर मैं दोबारा आपको बुलाऊँगी, और जब तक आपकी बीमारी ठीक नहीं हो जाती मैं उस प्रोसीजर को फॉलो करती रहूँगी, ठीक है। फिर है NUTRITIONAL ASSESSMENT, पोषण मूल्यांकन, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है, ये ज़रूर पता होना चाहिए हमें कि किसको कितना NUTRITION ज़रूरी है। बेटा NUTRITION कम जितना ख़तरनाक है उतना ही NUTRITION ज़्यादा भी ख़तरनाक है। अगर मान लो मैं हद से ज़्यादा आयरन ले लेती हूँ तो वो भी मेरी बॉडी के लिए बहुत डेंजरस है, ठीक है। तो NUTRITION तो एक प्रस्तावित मात्रा में ही एक प्रॉपर you know scale दे रखा है भाई इतना है ना। आपने पढ़ा होगा ना बेटा, डाइटरी इंडेक्स दे रखी है पूरी, रिकमेंडेड डाइटरी इंडेक्स इलेवेंथ में पढ़ा होगा, है ना, कौन सा न्यूट्रिएंट कितना खाना चाहिए, पूरी वो एक टेबल है। आप कहेंगे तो मैं कमेंट्स में आप बोलेंगे तो मैं शेयर कर दूंगी उसकी पिक्चर, उसमें सब लिखा है कितना आयरन खाना चाहिए, कितना, और वो भी बेसिकली वुमेन को कितना आयरन लेना है, मेन को कितना लेना है, प्रेग्नेंट लेडी को कितना लेना है, फीडिंग मदर को कितना लेना है। अगर कोई बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग इंसान है, जैसे फिजिकल वर्क ज़्यादा करता है, जैसे कि लेबरर, तो उसको क्या चीज़ क्या ज़्यादा लेनी है, कार्बोज ज़्यादा लेना है, तो कितनी मात्रा में लेना है, एग्जैक्ट उसमें सब कुछ दिया हुआ है। तो जो वो टेबल है वो हमेशा एक न्यूट्रिशनिस्ट के पास हैंडी रहती है। हैंडी रहना मतलब हर टाइम उसके पास रहती है, ठीक है। तो वो हमेशा उस टेबल को कंसल्ट करता है कोई भी आपके अंदर किसी भी चीज़ को आपके फूड में इन्वॉल्व करने से पहले। To know about a person's current nutritional intake and nutritional requirement, one need to do NUTRITIONAL ASSESSMENT, ठीक है ना। अगर मुझे जानना है कौन कितना NUTRITION खा रहा है, ले रहा है, कितना NUTRITION उसको और चाहिए, उसके लिए सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, असेसमेंट करना पड़ेगा, पता लगाना पड़ेगा उसमें किस चीज़ की कमी है या किस चीज़ की कमी नहीं है। फिर this requires detailed information of patient's health, food habits, personal life and medical background. सबसे पहले तो मैं ब-, उस पेशेंट से पूछूंगी आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपको कोई बीमारी तो नहीं है। फिर मैं पूछूंगी आपको क्या खाना ज़्यादा पसंद है। फिर मैं पूछूंगी आपकी पर्सनल लाइफ कैसी है, क्योंकि बेटा हमारे खाने को सिर्फ खाना ही इफेक्ट नहीं करता, हमारा मेंटल स्ट्रेस भी इफेक्ट करता है। अगर मान लो पर्सनल लाइफ उसकी अच्छी नहीं चल रही है, उसके घर में किसी की डेथ हो गई है, या हो सकता है उसकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, या हो सकता है उसे अपने बच्चे की तरफ से कोई प्रॉब्लम है, तो क्या होगा, जो वो प्रॉब्लम है वो टेंशन स्ट्रेस में कन्वर्ट होगी और वो जो स्ट्रेस है वो हमारे खाने पे इफेक्ट डालेगा। हम अच्छे से खाना नहीं खाएंगे, हम जो खाएंगे वो हमारी बॉडी अच्छे से पचा नहीं पाएगी, क्योंकि हमारा मूड हमेशा सैड रहेगा। तो उन बातों को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है। फिर है पर्स, फिर उसके बाद है बेटा मेडिकल बैकग्राउंड। आपका पूरा मेडिकल बैकग्राउंड जानना चाहेंगे वो जो न्यूट्रिशनिस्ट, न्यूट्रिशनिस्ट होता है, क्यों? क्योंकि उससे पता लगेगा कि आपको पुरानी कौन-कौन सी बीमारी रह चुकी है, तो क्या पता उनमें से कोई बीमारी दोबारा हो जाए, है ना, या हो सकता है किसी एक बीमारी जो पहले हुई थी उसकी वजह से आपके अंदर वो न्यूट्रिएंट की कमी हो गई है, ठीक है।
फिर है patient's anthropometric measurement to be recorded. Anthropometric बेटा मतलब क्या होता है? नॉर्मल माप, आपके सर का माप, आपके हाथ का माप, आपकी हाइट, आपका वेट, ठीक है, इन सबको जब हम कैलकुलेट करते हैं और चार्ट बनाते हैं तो हमें पता लगता है कि आपकी बॉडी फिट है या नहीं है। देखा होगा ना आपने कि अगर आप इतने साल के हो तो आपका इतना वज़न होना चाहिए, अगर आपका इतना वज़-, हाइट है तो आपका इतना वज़न होना चाहिए, ठीक है। Observing both lab test and physical measurement. फिर उसके बाद क्या होगा, लैब टेस्ट, एक हाथ में लैब टेस्ट लो, एक हाथ में फिजिकल मेजरमेंट लो। फिजिकल कौन से हैं जो आपने लिए हैं, टेप, इंच टेप वगैरह से या वेट वगैरह, और एक हाथ में लैब टेस्ट जिसमें लिखा है इतना विटामिन, इतना प्रोटीन, इतना कार्बोस, लिवर का प्रोफाइल ये है। फिर उनको आपस में कंपेयर करो। Keeping all the myths and religious beliefs in mind, ये बहुत ज़रूरी है बेटा, क्योंकि कई बार हमें लगता है कि जो मिथ हैं और रिलीजियस बिलीफ है हम उनको इग्नोर कर सकते हैं और जो पेशेंट है वो हम जो कहेंगे वो खा लेगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। सबसे पहले तो हम आगे जो पढ़ेंगे कि भाई क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट में, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी जो मुझे लगती है वो ये होती है कि उसके अंदर एक कम्युनिकेशन नेचर होना चाहिए, कम्युनिकेट करना आना चाहिए, उसे अपनी बातों को कहना आना चाहिए। क्योंकि बेटा मैक्सिमम जो बीमार लोग आपके पास आएंगे वो ऐसे होंगे जिनके अंदर बहुत सारे मिथ होंगे, ठीक है। कई ऐसे हो सकते हैं जो कहें कि मैं पर्टिकुलर मसाला नहीं खाऊंगी, या कई ऐसे हो सकते हैं जो ये कहें कि भाई हमारे में नॉनवेज नहीं खाते लोग तो तुम्हें बहुत मिलेंगे, या कई ऐसे लोग हो सकते हैं जो एक पर्टिकुलर <clears throat> या हो सकता है कि सिर्फ रेड मीट खाते हो और कुछ नहीं खाते हो, मतलब अलग-अलग तरह के लोगों के बिलीफ्स होते हैं। तो सबसे पहले तो एक न्यूट्रिशनिस्ट को उनको कन्विंस करना आना चाहिए, समझाना आना चाहिए। और अगर वो नहीं समझे किसी भी तरह तो थोप तो नहीं सकते ना आप किसी पे, है ना, पेशेंट है आपका, है ना। तो आपको कोई और तरीका ढूंढना चाहिए कि भाई ऐसे तो ये मान ही नहीं रहा है, तो क्या कोई और तरीका अवेलेबल है जिससे मैं ये पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट, ये पर्टिकुलर पोषक तत्व उनकी बॉडी में पहुंचा दूं, ठीक है। नेक्स्ट आता है बेटा आपके TYPES OF DIET. अब बेटा डाइट भी दो तरह के होते हैं, एक होती है बैलेंस डाइट और एक होती है मॉडिफाइड डाइट, ठीक है। A diet which constitutes all the nutrition in the right amount satisfying our daily nutrition requirement is called balanced diet. बेटा जो मैं खाना खा रही हूँ, ठीक है, उसमें हमारे सारे पोषक तत्व प्रेजेंट हो। मैं पूरे दिन में जो जो चीज़ें खा रही हूँ एक दिन में 24 घंटे, उनमें मैं पांचों पोषक तत्व ले लूँ, कार्बोस भी ले लूँ, फैट भी ले लूँ, आपके विटामिन्स भी ले लूँ, प्रोटीन भी ले लूँ, मिनरल्स भी ले लूँ, तो उसको बोलेंगे बैलेंस डाइट, ठीक है बेटा। इसके अलावा a diet which is specially plan to satisfy medical needs of the patient is called modified diet, ठीक है। बैलेंस डाइट तो वो है जो सब लोग खाते हैं, मॉडिफाइड डाइट वो है जो बीमार इंसान खाता है या जिसको कोई प्रॉब्लम है या जिसको कोई अपनी डाइट में सुधार लाना है वो खाता है, ठीक है। मान लो मुझे बुखार हुआ है, ठीक है, बहुत सीवियर बुखार था, उसके बाद डॉक्टर ने मेरे लिए एक डाइट चार्ट बनाया है जिससे मेरी बॉडी रिकवर जल्दी करेगी, तो वो जो डाइट चार्ट है वो क्या है, मॉडिफाइड डाइट, या फिर आप कह सकते हैं संशोधित आहार, ठीक है, समझ गए? TYPES OF MODIFIED DIET. अब बेटा मॉडिफाइड डाइट कई प्रकार के होते हैं, कई तरह से हम डाइट में परिवर्तन ला सकते हैं, है ना। सबसे पहला जो है वो है फ्रीक्वेंसी ऑफ मील्स, ठीक है। अगर कोई इंसान बेटा बीमार हुआ है, ठीक है, उसको तुम सपोज करो, ठीक है, आप बीमार हो, ठीक है, आपकी मम्मी ने, आप ठीक हुए अभी, ठीक है, आपको बुखार उतर गया, उसके बाद आपकी मम्मी ने आपको सब्जी, रोटी, दही, चावल, अचार सब ला के आपके आगे रख दिया, आप खा पाओगे? उतना सारा नहीं खा सकते ना, है ना। आपको क्या लगेगा कि इतना नहीं खा सकती, क्यों? क्योंकि जब मैं बीमार पड़ती हूँ सबसे पहला इफेक्ट किस पे पड़ता है? मेरे लिवर पे। लिवर पे इफेक्ट का सबसे पह-, मतलब सबसे पहला सिम्टम क्या होता है कि मेरे को भूख नहीं लगेगी, मुझे ऐसा लगेगा मुझे कुछ नहीं खाना, टेस्ट बड्स ख़राब हो जाते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें खाना ठूसना नहीं है मरीज के पेट में, ठीक है ना। ठूसना समझते हैं ना कि ज़बरदस्ती नहीं खिलाना है, हमें क्या करना है, थोड़ी थोड़ी देर में खिलाना है। मान लो एक मरीज़ उसने कहा जी मैं नहीं खा सकती खाना, ठीक है ना, मेरे तो भाई टेस्ट बड्स ख़राब हो रहे हैं, मुझे तो कुछ अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं उसको ज़बरदस्ती नहीं खिलाऊंगी। मैं क्या कहूँगी, अच्छा ठीक है थोड़ा सा जूस पी लो, एक गिलास नहीं दूंगी मैं, आधा गिलास जूस दूंगी, फिर एक घंटे बाद उसे कुछ और दे दूंगी, फिर एक घंटे बाद उसे थोड़ी सी खिचड़ी दे दूंगी, फिर एक घंटे बाद उसको थोड़ा सा नारियल पानी दे दूंगी। तो जो थोड़ा थोड़ा दूंगी वो ईजीली उसको खा लेगा, एक चम्मच दो चम्मच थोड़ा थोड़ा करके। बट अगर मैं एक साथ ला के सब कुछ रख दूंगी और मैं सोचूंगी एक बार में सब कुछ खा ले, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो एक बहुत ही अच्छा तरीका है डाइट मॉडिफिकेशन का, वो क्या है कि हमें मील को तोड़ के खाना चाहिए, थोड़ी थोड़ी देर में कुछ ना कुछ खाते रहना चाहिए, ठीक है। बेटा नॉर्मल लाइफ में भी अगर आप अपनी मील को एक साथ ना खाकर खाने को थोड़ी थोड़ी देर में खाएंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्दी होता है, ठीक है। फिर है कंसिस्टेंसी ऑफ मील, भोजन की सघनता, भोजन कितना गाढ़ा है, भोजन कितना हैवी है, भोजन कितना मुश्किल है एब्जॉर्ब करना, उसको ध्यान में रखना है। अब बच्चा कोई अभी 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 बीमार होकर ठीक हुआ है, अगर आप उसको पूरियाँ खिलाओगे तो ऑब्वियसली वो दोबारा बीमार हो जाएगा, है ना। तो जैसे ही कोई बीमार होकर ठीक होता है तो हमें कोशिश करना है कि उसकी जो डाइट है वो बहुत ही हल्की हो, खिचड़ी है ना, उपमा, इस तरह की हल्की डाइट देनी है उसको, जूसेस देने हैं उसको, ज़्यादा से ज़्यादा शेक वगैरह, सैलेड्स। सैलेड भी बेटा थोड़ा बाद में शुरू करते हैं क्योंकि उसमें फाइबर होता है और जब हम बीमार होते हैं तो फिर क्या होता है कि हमारी बॉडी फाइबर को भी इजीली पचा नहीं पाती, ठीक है। तो हमें कोशिश करना है कि ज़्यादा जूसेस फॉर्म में, अ, पेशेंट को सब कुछ दिया जाए। एनर्जी यील्डिंग फूड, ऐसा खाना दें जिससे एनर्जी मिले, ठीक है। अब बेटा आप कहोगे मैडम एनर्जी यील्डिंग फूड तो मैम फैट्स हैं, ऑयल थोड़ी दे सकते हैं, घी थोड़ी, मक्खन थोड़ी खिला दोगे। बेटा ऐसा नहीं है, कई कार्बोज भी ऐसे हैं जो बहुत एनर्जी देते हैं, ठीक है। जैसे कि आप खिचड़ी खिला सकते हो, खिचड़ी में बेटा दाल और चावल दोनों होते हैं, इसमें मैक्सिमम प्रोटीन होता है और मैक्सिमम एनर्जी भी होती है, ठीक है। इसीलिए आप देखोगे पेशेंट्स को 90% डॉक्टर क्या कहते हैं, खिचड़ी खाओ। ब्रेड, दूध, ब्रेड, ब्रेड में क्या है, कार्बोस, एनर्जी मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट है ऑल्टरिंग द न्यूट्रिएंट्स।